Welcome to talk साथ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC से पीटी के बाद आने वाली वैकेंसी है AGTA गन्ना पर्यवेक्षक के। इसके बारे में बात करेंगे और बात करेंगे इसके धरना प्रदर्शन के बारे में। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं इसका इसमें। तो दोस्तों, मैंने पहले वीडियो बना के आप लोगों को बताया था कि UPSSSC जो है सबसे निकम्मा आयोग है, ये ऐसे वैकेंसी देने वाला नहीं है। तो इसके लिए धरना प्रदर्शन करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है अगर वैकेंसी चाहिए आप लोगों को, क्योंकि इसके बाद अब कोरोना की लहर भी आने वाली है, न्यूज़ में ऐसा सुन रहे हैं। तो धरना प्रदर्शन लेके अभी अगर वैकेंसी नहीं निकलवाई गई तो ये लेट करता रहेगा, उसको बहाना मिल जाएगा फिर से कोरोना का या जो भी हो, उसको बस एक छोटी सी वजह चाहिए और वो वैकेंसी पोस्टपोन कर देगा, फिर से देगा ही नहीं। तो पता नहीं इस पीटी में आ पाएंगे या नहीं, तो इसलिए धरना प्रदर्शन करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो जब मैंने धरना प्रदर्शन के लिए बोला था तो छात्रों ने 20 APRIL की डेट डिसाइड की थी। तो अभी कुछ छात्र जो हैं जो बोल रहे हैं कि 25 APRIL की डेट डिसाइड की है कुछ छात्रों के द्वारा, तो इसलिए मुझसे भी बोला गया कि ये वीडियो बनाने के लिए कि अब 25 APRIL को सभी छात्र मिलके UPSSSC का घेराव करेंगे और वैकेंसी लेके रहेंगे। तो दोस्तों, मैंने पहले भी वीडियो बनाते वक्त आप लोगों को बताया था कि इस डेट में कोई चेंजेज हो सकता है, अगर चेंज हुआ तो मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगा। तो दोस्तों, अब जो फाइनल डेट है वो सभी छात्रों द्वारा 25 APRIL रखी गई है। 25 APRIL को UPSSSC पे धरना प्रदर्शन किया जाएगा AGTA गन्ना पर्यवेक्षक की वैकेंसी के लिए। और कुछ छात्र अभी भी शायद बोल रहे हैं कि 20 APRIL की डेट रखना ज़्यादा सही रहेगा, कि इतना लेट क्यों करना। तो दोस्तों, मैं ये बोलना चाहूँगा आप लोगों को कि अगर कुछ छात्र नहीं मान रहे हैं तो आप मान जाइए और अपनी यूनिटी दिखाइए। यूनिटी दिखाएंगे तभी वैकेंसी ले पाएंगे UPSSSC, क्योंकि कुछ लोग पहुंचेंगे 20 तारीख को, फिर कुछ लोग पहुंचेंगे 25 तारीख को, तो ऐसा हो नहीं पाएगा। बहुत ही कम छात्र होंगे, शायद वो भी बिना धरना दिए ही वापस आ जाएं। तो इसलिए यूनिटी बना के चलिए और सभी लोग 25 APRIL को, अब 25 APRIL को UPSSSC पे पहुंचना है और 25 APRIL को ही धरना प्रदर्शन किया जाएगा। और आपस में ना उलझ कर आपस में सहयोग बनाइए, एक दूसरे को सहयोग कीजिए और यूनिटी दिखाइए और सभी लोग 25 APRIL को पहुंचिए। और इसकी अधिक जानकारी के ये ग्रुप बनाया है एजी agriculture के स्टूडेंट्स के लिए, AGTA UPSSSC AGTA cane supervisor नाम से, और इसको आप लोग सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 25 तारीख के लिए ही छात्र बोल रहे हैं वीडियो बनाने के लिए, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। और यहाँ पे बात अपनी बातों को डिस्कस कर रहे हैं छात्र। तो आपसे अनुरोध है कि आप लोग अपनी वैकेंसी के लिए एकजुट हो जाइए और यूनिटी दिखाइए, एकता दिखाइए और 25 तारीख को ही सभी लोग पहुँचिए। और इस टेलीग्राम चैनल को, ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे आप कोई भी बात हो डिस्कस कर सकते हैं। और 25 APRIL डेट याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। मैं फिर से आप लोगों को बता रहा हूँ, 25 APRIL को सब लोगों को पिकअप भवन पे पहुँचना है लखनऊ, ठीक है ना। तो सभी लोग 25 APRIL को पहुँचिए।
और आशा करता हूँ अब ये डेट फाइनल होगी, इस डेट के बाद कोई डेट आगे नहीं बढ़ाई जाएगी और 25 तारीख को सभी लोग पहुँचेंगे। तो दोस्तों ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट थी, आप लोगों को देनी थी तो मैंने आपको बता दी। तो ऐसे और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।